आप सभी का स्वागत है मेरे इस चैनल में जिसका नाम है Nasmin's gallery. मैं आज आप सभी के साथ hindi varnmala से रिलेटेड सिखाने जाऊंगी। पहले तो मैं उन सभी व्यूवर्स का धन्यवाद करना चाहती हूँ जिन्होंने मेरे चैनल को subscribe किया। तो आप प्लीज़, अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ subscribe करना ना भूलें, लाइक शेयर कमेंट ज़रूर कीजिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले हम ये जानेंगे कि hindi varnmala जो इन्हें किया कहा जाता है, इन सभी को मिला के हम varnmala बोलते हैं। hindi varnmala में स्वर, व्यंजन, संयुक्त अक्षर तीन भाग में बटा हुआ है। सबसे पहले हम स्वर को जानेंगे। स्वर किसे बोलते हैं? ये जो अक्षर आप देख रहे हैं इन्हें स्वर कहा जाता है। ये जो अक्षर आप देख रहे हैं इन्हें व्यंजन कहा जाता है। और ये जो आप देख रहे हैं तीन अक्षर, इन्हें कहा जाता है संयुक्त अक्षर। तो चलिए हम लोग शुरू करते हैं स्वर से। स्वर जो hindi varnmala होता है उसे पढ़ने के लिए आप कभी किसी बच्चों को सिखाने जाओ तो सबसे पहले सही ध्वनि के साथ उसे पढ़े। सही ध्वनि मतलब सही उच्चारण के साथ पढ़े। जैसे कि मैं आपको आपको पढ़ के दिखाती हूँ। पहले हम स्वर से शुरू करेंगे। अ, आ, क्योंकि इसमें मात्रा लगा हुआ है, आ की मात्रा। ई, ई, ये इन्हें हम, ये छोटी ई है और इसे बड़ी ई बोलते हैं, इसलिए इसमें थोड़ा खिंचाव बोलते वक्त ज़्यादा रहेगा। जैसे कि ई, ई, उ, ऊ, इसे छोटा ऊ और बड़ा ऊ भी बोला जाता है। इसे छोटा ऊ, इसे बड़ा ऊ। उ, ऊ, ए, ऐ, ओ, औ, अंग, आहा, री। तो ये है स्वर जिसे सही उच्चारण के साथ हम इसी तरह बच्चों को पढ़ाएंगे और जो भी बच्चे इस वीडियो को देख रहे हैं तो वो इसी उच्चारण के साथ आप पढ़ोगे। तो जितने भी न्यू लर्नर्स हैं या जो भी नए व्यूवर्स हैं वो पक्का इस वीडियो के माध्यम से अपने बच्चों को अच्छे से सिखाएं। जैसे हमने स्वर को पढ़ा, स्वर यहाँ से लेकर यहाँ तक है, वैसे ही हम व्यंजन पढ़ेंगे। व्यंजन क से लेकर ज्ञ तक है। तो शुरू करते हैं हम इसे सही उच्चारण के साथ पढ़ना। क, ख, ग, घ, अंग, च, छ, ज, झ, ञ, ट, ठ, ड ड, न, त, थ, द, ध, न, प, फ, ब, भ, म, य, र, ल, व, श श, स, ह। अक्ष, त्र, ज्ञ। संयुक्त अक्षर इन तीन, ये तीन अक्षर स्वर और व्यंजन को मिलाकर संयुक्त अक्षर बोला गया है। इन दोनों को मिला के, स्वर और व्यंजन को मिला के जो अक्षर बने हैं उसे हम संयुक्त अक्षर बोलते हैं। तो मैं आशा करती हूँ कि इस वीडियो के माध्यम से आपको बहुत सहायता मिली होगी। तो इस वीडियो को देखने के बाद आप इसी उच्चारण के साथ पढ़िएगा। धन्यवाद।